Vegetable Maggi. Two minutes Maggi noodle तो आजकल बच्चा बच्चा बना लेता है, लेकिन चलिए इसी मैगी को आज थोड़े से डिफरेंट वे में ट्राई करते हैं ताकि इसका टेस्ट भी थोड़ा डिफरेंट आ सके। यहाँ पे मैंने दो पैकेट मैगी नूडल लिए थे और तीन मिनट तक इसे पानी में बॉयल किया, उसके बाद छन्नी में निकाल दिया। थोड़ा ठंडा पानी डाल देंगे इस पर ताकि आपस में चिपके नहीं और एज it is इसे साइड रख देंगे। वेजिटेबल्स को कुक करने से पहले एक पैन में मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला और दो अंडे उसमें डाल दिए, थोड़ा सा नमक डाला और एक स्क्रैम्बल्ड एग टाइप बना लेंगे। अगर आप एग्स नहीं खाते हैं तो इस पार्ट को टोटली स्किप कर सकते हैं या फिर इसकी जगह पे आप पनीर का ऑप्शन भी ले सकते हैं। इसमें पनीर का यूज़ करने के लिए पनीर को स्क्वायर पीसेस में काट लेना है, थोड़ा सा लेमन डालना है, उस पर सॉल्ट डाला है और रेड चिली पाउडर। पनीर को ब्रेक किए बिना मसाला अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद ऐसे ही इसे पाँच मिनट छोड़ देना है। उसके बाद नॉन स्टिक तवा गर्म करेंगे, थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और वन बाय वन सारे पनीर के पीसेस इस पर रखते जाएँगे। दोनों साइड से इनको रोस्ट करना है। तो दोनों ऑप्शन आपके पास हैं, आप चाहें तो एग का यूज़ कर सकते हैं या फिर आप पनीर यूज़ कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो आप दोनों चीज़ों का यूज़ भी कर सकते हैं। चलिए अब वेजिटेबल्स कुक कर लेते हैं। एक पैन में थोड़ा सा ऑयल लिया है, थोड़ा सा लहसुन डाल दिया है, कटा हुआ अदरक डाला है और प्याज डाल दिया है। थोड़ा सा इसको रोस्ट करेंगे, उसके बाद इसमें डालेंगे वेजिटेबल्स। सबसे पहले मैंने गाजर डाली है, मटर डाले हैं, हरी शिमला मिर्च डाली है, लाल शिमला मिर्च डाली है। आप अपनी मर्जी की वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं। सॉल्ट डाल देंगे अकॉर्डिंग टू टेस्ट और साथ में डाल रही हूँ दो पैकेट में मैगी टेस्ट मेकर। बस दो मिनट के लिए इन वेजिटेबल्स को सौटे करेंगे, उसके बाद जो मैगी हमने बॉयल करके रखी है वो डाल देंगे और एक बड़ा चम्मच मैंने डाल दिया है यहाँ पे सोया सॉस और एक बार अच्छे से इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेना है। तो बस अब लास्ट में डालेंगे स्क्रैम्बल्ड एग्स या फिर आप डाल सकते हैं पनीर, दोनों ऑप्शंस आपके पास हैं, आप चाहें तो दोनों भी यूज़ कर सकते हैं। नॉर्मल जो मैगी हम बनाते हैं उससे काफ़ी हटके टेस्ट आता है। I hope आप एक बार ट्राई ज़रूर करेंगे।